Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. RAS exam 2021 को लेकर एक बड़ी खबर आई है और ये खबर भी हाई कोर्ट के द्वारा जारी की गई है। तो जानते हैं क्या है खबर। आरएएस भर्ती 2021 से जुड़ा मामला, भर्ती में दिव्यांगों को तय आरक्षण नहीं देने का मामला। हाईकोर्ट ने मुख्य सचिव, शिक्षा सचिव और आरपीएससी सचिव से मांगा जवाब। जस्टिस इंद्रजीत सिंह ने दिए आदेश। मोहम्मद शाहिद की याचिका पर दिए आदेश। याचिका में कहा गया, दिव्यांग अधिनियम के तहत भर्ती में चार फीसदी आरक्षण देने का जो है वो प्रावधान है, लेकिन दिव्यांगों के लिए तय संख्या में पद नहीं रखे गए। तो तय फोर प्रतिशत के हिसाब से जो है दिव्यांगों के थर्टी नाइन जो है वो पद बनते हैं, लेकिन भर्ती में केवल इकतीस पद जो है वही दिव्यांगों को दिए गए हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि एक तो ओबीसी का विवाद था, एक दिव्यांग का विवाद था और एक जो एक्स सर्विसमैन वाला विवाद था, पूर्व सैनिक जो थे उनका विवाद था। तो उनका एक पूर्व सैनिक वाला विवाद तो जो है वो जो पूर्व जो एक्स सर्विसमैन है उनका तो सॉल्व कर दिया गया है, लेकिन अभी दिव्यांगों वाला और ओबीसी का जो मैटर है वो सॉल्व नहीं हुआ है। और आरएएस भर्ती के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आज से भरना चालू भी हो गए हैं। तो let's see आगे जो है सरकार जो है वो आरपीएससी जो है वो क्या डिसीजन लेती है। ठीक है, तो thank you for watching this video.